हेलो दोस्तो वेलकम टू मैं चैनल रिम्स फूड्स और व्लॉक्स में आपका स्वागत है महरी महरा एकबर पीट से एक नई रेसिपी के साथ तो आज की जो हमारी रेसिपी है यह है भिंडी की रेसिपी है आज हम बनाने जा रहे हैं कुरकुरी मसालेदार भिंडी जो की तो अज़ बनाने के लिए थोड़ा से सामान जिसमें से मैंने लिया था बेसन अमारी जरूरत के हिसाब से एड करेंगे नीबु अगर ना हो तो आप आमचूर पाउडर भी ले सकते हैं हल्दी पाउडर नमक गरम मसाला जो की धनिया और जीरा का मसाला है जो घर में पीस के और यह है लाल मिर्च बस इन्ही सब के साथ हम बनाएंगे आज की हमारी रेसिपी तो पहले हमें हमारी बिंडी इसे कट कर लेना है तो हमें इसे शोंप्ली को देखिये कुछ इस तरीके से कट कर लें डेги आप देख रहे हैं इसमें बिलकुल बीज भी नहीं आप चाहें तो लेकिन विंडी हैं तो अगर भीन में उतना आप ऑसी तरीके में आप से कट लेंगे लेकिन अगर बीच में कूछ लम बढूत मेelैं इसे काट लेते हैं, इसका साई जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने सारी पिंडियों की कट्टिंग कर ली है और कुछ इस तरीके से देखिए जारी बड़ी थी कट लिया है, और जो नॉर्मल साइज में थी उनको वैसे का वैसे छोड़ दिया है, और जो बीज हैं यह पके हु लेंगे हल्दी पाउडर जिसे इसमें कलर आजाएगा प्यारा सा कलर आता है तो हम या पर थोड़ा सा इसे पीखा करने के लिए लाल मिर्च अगर नहीं खाते हैं तो सकीप कर सकते हैं या कम जादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के अपॉरिंग यह है धनिया जीरा का पाउडर जो कि मैंने घर में बनाके ready किया है, आप कोई भी ले सकते हैं, यह भी मैंने यहाँ पर खुब सारा घनिया जीरा का powder ले लिया है, और अब मैं यहाँ पर लूँगी बेसन, जो बेसन मैंने यहाँ पर लिया है, दो टी स्पून फिलाल भर के मैं ले रही हूँ बाद में जरूरत की साब से हम फिर से लेंगे और अब मैं यहाँ पर एड़ कर रही हूँ आमचूर पाउडर वैसे तो मैंने नीबू भी लिया है और मुझे तोड़ा चटपटा पसंद है कट्टा मीठा पसंद है तो मैंने आ बाद अनुसार आप अपने टेस्ट के वाडिंग नमक को एड़ किजिएगा और अब हम यहाँ पर साथ में एड़ कर देंगे नीबू जो मैंने इसमें पूरा एक नीबू इसमें निचोड़ दूगी इससे एक तो इनकी कोटिंग भी अच्छे से हो जाएगी जो कि हमारे म मासाले हैं थोड़े भीग जाएंगे और इनकी कोटिंग भी अच्छे से हो जाएगी और इससे टेस्ट भी काफी जवरदर्स आता है तो हम एक नीबू भरके इसमें एड़ करते रहें तो बस इन ही मसालों के साथ हम बनाएंगे हमारी आज की रेस्टी तो हम इसे अच्छे की ज़ा होगामें अर्फ दीखकत आईगी और आप इस अरब ज्यादा क्रिश्पी करना चाहते हैं ज्यादा यहky चावल काथा के लिए रखना अप्रैम घाएं टो आप दूड़ना है और कुछ इस तरीके से डिएटल जुटायया है इसी तरीके से ज्यादा जुड़ने नहीं देनी है जिससे उती क्रिस्पीनेस नहीं आईगी तो हमें फ्लेम को है र्क्रैम घाई है आप अपने इजाग से फ्लेम मैनेज कर सकते है और इसा तरीचे इस से crispy होने तक फ्राई चुकिए, देखिए दोस्तों, रचाए हमारी बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी है. आपको देखिए इसके आवाज भी आ रही होगी है काफी कुर्कुरी बनके तैयार हुई है तो हमने इसे फ्लेम का ध्यान दखते होगे इसी तरीके से प्राइ कर लेना है तो इसी तरीके से हमारी बाकी भिंडिया भी फ्राइ कर लेंगे तरीके बाकी और ने समॉक्त cary joking अजय को अएखिए तो और अजय वी बाका यह अजय इस्प्राह जो खुआ हिस का झाते ह्ग सुर्कूरी ज़ी अगे तैयार और यह मासालय भी बहुत अच्छ है से के लिए मसाला रेडी किया था देखिए एंड में यह थोड़ा सा बच गया है तो हम सोच रहे थे हम वेस्ट क्यों करें तो हमने सोचा क्यों ना इसके साथ हम कुछ और फ्राई कर ले तो मैंने या पर एक प्याज ले लिया था इसको इसमें डाल देते हैं और अच्छे से हम अब हम इसे फ्राई करेंगे क्योंकि कुछ भी हम बनाने जा रहे हैं तो वेस्ट कुछ भी होना नहीं चाहिए तो हमने मसालो का यूज कर लिया है तो चले हम इसे प्याज को अच्छे से कोटिंग कर लेते हैं और तो फ्रेंड्स देखिए हमारी यह कुर्कुरी मसाले दार भिंडी बनके हो चुकी है तैयार और साथ में हमने प्यास भी फ्राई कर लिया है इनको हमने जादा कुर्कुरा नहीं किया है क्योंकि यह हलके सॉफ्टी अच्छे लगते हैं पर इनमें भी मसाले बहुत अच्छे से मिक्स हो चुके हैं तो आज की हमारी जो रेसिपी है यह बिल्कुर रेडी है लेकिन इसमें हम टेस्ट को थोड़ा सा और बढ़ाएंगे और टेस्ट को बढ़ाने के लिए हम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे ब्लैक सॉल्ड का ब्लैक सॉल्ड से इसका टेस्ट और भी ज्यादा बढ़ जाता है तो बस ज्यादा नहीं मैं हलका सा उपर से ब्लैक सोल्ट इस तरीके से इसके उपर डाल दूँगी जिससे कि इसका टेस्ट और भी ज़ाधा बढ़ जाएगा और बस हमारी जो ये मसालेदार बिंडी है कुरकुरी बिंडी वो बन के हो चुकी है तहिया अगर आपको आज की हमारी कुरकुरी बिंडी की रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें थैंक्स फॉर वाचिंग